MHCET 3 year LLB का examination is round the corner guys and girls. बहुत ही जल्द ये एग्जाम होने वाला है और अब आप लोगों के मन में जो सबसे बड़ा सवाल है वो ये है कि क्या सर जितना समय बचा हुआ है इस समय में हम अपने एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हैं? क्या ये जो बचा हुआ 30 डेज के अप्रॉक्स हमारे पास टाइम है, इज इट रियली डूएबल? क्या इस समय में हम सचमुच इस एग्जामिनेशन को निकालकर अपना जो सपना जेएलसी मुंबई जाने का, अपना जो सपना आईएलएस पुणे जाने का, अपना जो सपना जो top law colleges of MHCET के अंतर्गत आते हैं वहां जाने का, क्या हम वो चीज कर सकते हैं? तो आइए इसी चीज को आज डिकोड करने के लिए आपके लिए यहां पर मैं लेकर आया हूं best of the best strategy कि किस तरीके से इसको किया जा सकता है और क्या ये चीज पॉसिबल है। तो आगे बढ़ने से पहले लेकिन मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यहां जो लाइक बटन दिया हुआ है जल्द से जल्द इसको क्लिक करिए और लाइक बटन को दबाकर इस वीडियो को लाइक करिए। साथ ही साथ इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कमाल करते हो गाइज एंड गर्ल्स, वो सभी की सभी चीजें जो आपको ये एग्जामिनेशन निकालने में मदद करेंगी वो आपको यहां पर इस यूट्यूब चैनल पर सब कुछ देखने को मिलता है। तो फिर इंतजार किस बात का है, जल्दी से ये दोनों एक्टिविटीज करिए और आ जाइए, क्योंकि अब हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से MHCET examination को लास्ट 30 डेज में निकालना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले गाइज एंड गर्ल्स, जो सबसे बड़ा इशू बच्चों को होता है वो होता है इस चीज को समझ पाने में कि आखिर एग्जामिनेशन का डिमांड क्या है। तो हमें सबसे पहले तो यह पता होना चाहिए कि एग्जामिनेशन हमसे चाहता क्या है, उसकी डिमांड क्या है। अगर हमने एग्जामिनेशन की डिमांड को फुलफिल कर दिया, अगर हमने एग्जामिनेशन की डिमांड को समझ भी लिया, तो आधा काम तो वहीं पर हो जाएगा, राइट। तो इसीलिए व्हाट इज इंपॉर्टेंट, सबसे पहले देखें कि आखिर क्या-क्या चीजें पूछी जाती हैं और उन चीजों में कितने सवाल जो है वो हमको पूछे जाते हैं। सो गाइस एंड गर्ल्स, यहां पर आप अगर देख पाएंगे गौर से तो चार अलग-अलग सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिन पे आपको टेस्ट किया जाता है। सबसे पहले जो है that is legal aptitude and legal reasoning. जी हाँ, लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग, ये दो चीजें आपसे पूछी जाएंगी। उसके अलावा जो दूसरी चीज है guys and girls, that is general knowledge including the current affairs. ऐसा नहीं है कि केवल और केवल करंट अफेयर्स आएगा सर, जनरल नॉलेज भी आएगा और करंट अफेयर्स भी आएगा। तो प्लीज इस चीज को बहुत अच्छे से समझें। इसके अलावा sir logical and analytical reasoning, logical के साथ साथ एनालिटिकल रीजनिंग भी आएगी। And last is English. English however आपको लग रहा होगा सर इंग्लिश है, लास्ट में आपने बोला है तो इसकी महत्वता थोड़ी सी कम होगी, बट कमाल करते हो यार, आप आ चुके हो आदित्य सर के पास जो आपको असली आईना यहां पर दिखाएंगे और आईना दिखाकर आपको ये बताना चाहेंगे, don't you forget guys and girls कि यहां पर टोटल 150 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे 150 मार्क्स के लिए, लेकिन इसमें से एक तिहाई, वन थर्ड क्वेश्चंस केवल और केवल आपकी अंग्रेजी भाषा से पूछे जाने वाले हैं। जी हां, English as a subject matter जो है उसको वेटेज यहां पर वन थर्ड मिला हुआ है, यानी इंग्लिश अगर आपने अपनी यहां पर स्ट्रॉन्ग कर ली, इंग्लिश पे अपनी पकड़ बना ली, तो सर एंड मैम समझिए कि एक तिहाई पेपर तो आपका ऐसे ही हो जाएगा। तो क्या लगता है इस सब्जेक्ट मैटर को आप किसी भी तरह से थोड़ा सा भी मिस करना अफोर्ड कर सकते हो? बिल्कुल भी नहीं गाइस। इसके बाद आइए sir, general knowledge and current affairs. General knowledge and current affairs का कितना वेटेज है? तो सर एंड मैम यहां पर वेटेज आपको देखने को मिलेगा 40 क्वेश्चंस, 40 क्वेश्चंस आपके जीके में से और जनरल नॉलेज के साथ साथ करंट अफेयर्स में से आपको देखने को मिलेंगे। So GK and current affairs is together making your another 40 marks, यानी again near about one third of the total marks that are allocated for this examination. इसके अलावा जब आप आगे आएंगे तो आप ये देखेंगे गाइस एंड गर्ल्स कि 30 मार्क्स और 30 मार्क्स इक्वल वेटेज के साथ दो चीजें जो है वो अपनी पकड़ बनाकर बैठी हुई हैं। एक है आपका लीगल एप्टीट्यूड और लीगल रीजनिंग और दूसरा है आपका लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग। तो क्या सर यहां पर हम किसी भी एक सब्जेक्ट को छोड़कर जा सकते हैं? गाइस एंड गर्ल्स, हाथ जोड़कर विनती है, ऐसी गलती मत करिएगा। ऐसी सलाह जो भी आपको दे रहा है उसकी तरफ से अपने कानों को हटा लीजिए, क्योंकि ये कंपेटिटिव एग्जामिनेशन है और यहां पर एक एक नंबर की महत्वता बहुत ज्यादा है। आप ऐसा सोच भी नहीं सकते कि हम यहां पर किसी भी प्रकार से किसी भी टॉपिक को भी छोड़ के जाएं, let alone the whole subject matter, right. तो इसीलिए आपको यहां पर मैंने बताने की कोशिश करी कि वो चार चीजें जो अगर आपने अच्छे से कर ली तो आपकी मुट्ठी ताकतवर होगी, और इसके साथ पीवाईक्यूज। मैं आपकी मुट्ठी को स्ट्रांग करने के लिए कहता हूं पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करो।
जितना ज्यादा आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दोगे, जितना ज्यादा आप टेस्ट लगाओगे, ये उतना ज्यादा आपको मदद करेगा। खैर आइए जल्दी से आगे और समझते हैं कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है। तो जिन बच्चों को एलिजिबिलिटी पता है वेरी गुड, जिनको नहीं पता है जल्दी से बता देते हैं। सर एंड मैम, अगर आप 45 नंबर लेकर आते हो अपने ग्रेजुएशन में, या फिर अगर आप एस टी एस सी को बिलोंग करते हो तो 40% अगर आप लेकर आते हो अपने ग्रेजुएशन में, तो आप इजीली इस एग्जामिनेशन में एक्सेल कर सकते हैं। तो यहां पर अगर ध्यान से देखा जाए तो कुछ इतनी बड़ी बात नहीं है एलिजिबिलिटी में। हर एक बच्चा जो इंडिया में लॉ, इंडिया में ग्रेजुएशन कर रहा होता है वो कम से कम 40-45 नंबर तो ले ही आता है। मैं तो अज्यूम करता हूं भाई 50 लेके आया होगा वो बच्चा, तो आप ये बेसिक एलिजिबिलिटी यहां पर फुलफिल कर लेंगे। इसके बाद सवाल उठता है कि सर अब इन सब्जेक्ट्स को कैसे टैकल किया जाए। कैसे टैकल करना है से पहले हम हमेशा कहते हैं कि दुश्मन की ताकत को जानना ज्यादा जरूरी है। जब तक हमें दुश्मन की ताकत के बारे में पता नहीं होगा हम उससे लड़ेंगे कैसे? फिर कैसे हम छत्रपति शिवाजी महाराज जैसी ताकत के साथ उस अपने, अपने सीने में उस आग ले को लेकर हम कैसे आगे जा पाएंगे जब हमें पता ही नहीं है कि भाई आगे दुश्मन कैसा होने वाला है। तो उसकी ताकत तो पता होनी चाहिए। तो वही चीज यहां करनी है गाइस एंड गर्ल्स। यहां पर हम क्या कह रहे हैं सर, हम यहां पर हमारे लीगल सब्जेक्ट की पहले ताकत को परख रहे हैं कि यार क्या चीजें हैं जो हमसे पूछी जाएंगी या क्या चीजें हैं जो हमें पढ़नी होंगी। तो वो मैं आपके लिए यहां पर लिस्ट करके लाया हूं। सबसे पहली चीज जो इंपॉर्टेंट है दैट इज कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, हमारे हिंदुस्तान का संविधान। जी हां, हमारे हिंदुस्तान का संविधान जो है वो आपके लिए पढ़ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर है जो कि आपको वैसे भी पता होना चाहिए। जिस प्रकार से हमारे घरों में भागवत गीता, बाइबल, कुरान, ये सारी किताबें रखी होती हैं जो रिलीजन के लिए इतनी ज्यादा रिलीजियस किताब कंसिडर की जाती है और इतना ज्यादा इसका महत्व है। सिमिलरली हम सभी के घर में एक कॉपी कॉन्स्टिट्यूशन की होनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि ये हमको हमारे देश के बारे में बताता है, ये हमको हमारे अधिकारों के बारे में बताता है, ये हमको हमारे लोकतंत्र के बारे में बताता है। एंड दैट इज वाई इसकी महत्वता को लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी समझता है और वो चाहता है कि आप प्लीज इसकी एक बार इन डेप्थ पढ़ाई जरूर करें। उसके बाद sir and ma'am law of torts, law of torts जो कि सिविल रॉन्ग्स को गवर्न करते हुए आ, आगे बढ़ते हैं, इन कानून, इस कानून को भी आपको यहां पर पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट लॉ, जी हां, आपका आपके किसी एक बिजनेस पर्सन के साथ किसी प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, किसी प्रकार का करार हुआ है, तो वो व्यक्ति आपको प्रॉमिस करने के बाद पीछे नहीं हटना चाहिए। अगर आपने कहा मैं तुमको दूंगा दो हजार रुपए, तुमको उसके बदले में मेरे घर पे संडे को आकर यहां पर खाना बनाना है, तो वो बंदा पीछे हटना नहीं चाहिए। तो इस प्रकार से अगर आप किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसके लिए क्या-क्या चीजें जरूरी हैं। क्या आप किसी को डरा के धमका के उसकी प्रॉपर्टी अपने नाम पे करवा सकते हो, अपना कॉन्ट्रैक्ट जो है अपने नाम पे करवा सकते हो, क्या ये चीज कवर होगी कि नहीं? तो यहां पर आपको कॉन्सेंट के बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा सर एंड मैम आईपीसी, जी हां, Indian penal code. However sir आपका इंडियन पीनल कोड तो अब बदल गया है सर, बदल जरूर गया है लेकिन अभी तक एनफोर्स नहीं हुआ है। जब तक एनफोर्स नहीं हुआ है और जब आपका एग्जाम का नोटिफिकेशन आया था तब से तो अभी तक कुछ चेंज आया नहीं है। तो I believe यही वो सब्जेक्ट है जिसको आपको पढ़ना है। सेक्शंस याद करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट्स याद करने की आवश्यकता बिल्कुल आपको है। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूं? क्योंकि थेफ्ट या फिर आपको मर्डर या कल्पेबल होमिसाइड या फिर चीटिंग, ये वो सारी चीजें हैं जो आपको पढ़नी होती है। तो concept remains the same, concept वैसा ही है, उसको आपको उसी तरीके से यहां पर भी पढ़ना है। इसके अलावा sir and ma'am legal terms और लीगल मैक्सिम्स, जैसे कि, जैसे कि consensus ad idem, consensus ad idem या फिर क्विड प्रो को, ये सब क्या है? साइन क्वा नॉन, ये सब क्या है सर? ये बेसिकली फ्रेजेस हैं जो कि कानून में यूज किए जाते हैं। तो उन फ्रेजेस का, उन फ्रेजेस को हम लीगल मैक्सिम्स कहते हैं और उन लीगल मैक्सिम्स का क्या भावार्थ होता है, क्या मीनिंग होता है, ये हमको पढ़ना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा sir and ma'am landmark judgments, landmark judgments, Kesavananda Bharati case, A K Gopalan case, Maneka Gandhi case, ये सभी केसेस की क्या इंपॉर्टेंस है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए it becomes really very important कि हम इन सब चीजों को पढ़ें एंड उसके साथ जो मैं यहां पर आपके लिए ब्रह्मास्त्र लिखकर जा रहा हूं, प्लीज इसको बहुत अच्छे से देखिएगा। सर एंड मैम दो हज़ार आठ से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक का, दो हज़ार आठ से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक का जितना भी हमारा पीवाईक्यूज है, किसका सर? CLAT का, CLAT का। इसमें से जितने भी लीगल क्वेश्चंस हैं, प्लीज मेरी हाथ जोड़कर आप सभी से विनती है, इनको करिए, इनको करिए। अगर आप ये चीजें करते हैं, ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी, आप एक बहुत सब्सटैंशियल लेवल तक पहुंच जाओगे and it will be very much beneficiary, beneficial for your examination. ठीक है, तो ये रही सर लीगल की बात। अब आते हैं आगे GK sir, GK sir, GK and current affairs. जी हाँ, जीके एंड करंट अफेयर्स के लिए सबसे पहले तो मैं आपको बोलूंगा करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स पे फोकस कर रहे हैं। कम से कम पिछले छह महीनों का करंट अफेयर्स आप जीके टुडे वेबसाइट से कर सकते हैं।
ठीक है, यहां पर आपको किस चीज पे ज्यादा फोकस करना है? नेशनल इश्यूज पे, साथ ही साथ इंटरनेशनल इवेंट्स एंड कॉन्फ्रेंसेस पे, इन दो चीजों पे आपको सबसे ज्यादा फोकस करना है। बट इसके अलावा सर हमें जनरल नॉलेज भी पता होना चाहिए। जी हाँ guys and girls, general knowledge में आपको हिस्ट्री पता होनी चाहिए, ancient, medieval and modern history. आपको पॉलिटी बनना चाहिए, आपको इकोनॉमिक्स बनना चाहिए, आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी बनना चाहिए, आपको सिविक्स, स्पोर्ट्स, इन सभी चीजों के बारे में एक आइडिया लेना होगा। इसके लिए बेस्ट सोर्स जो मैं कहता हूं वो है ल्यूसेंट। जितना ज्यादा आप ल्यूसेंट के क्वेश्चंस को करोगे उतना ज्यादा गाइज एंड गर्ल्स ये आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। तो प्लीज do make sure कि आप इन सब्जेक्ट्स को छोड़कर नहीं जा रहे हैं, क्योंकि यही है जो आपके स्कोर को बढ़ाने में आपकी मदद करेंगे। चलिए आते हैं अगले, अगले चीज की तरफ, and that is logical reasoning. Sir logical reasoning में आपको क्या चाहिए? सर लॉजिकल रीजनिंग में आपका blood relation, seating arrangement, series, ये सारी चीजें तो होती हैं, ये सारी चीजें तो होती हैं, बट इसमें एनालिटिकल रीजनिंग भी इंक्लूडेड है। तो क्या करना है सर? एम के पांडे की बुक को याद करें, एम के पांडे बुक को याद करें और प्लीज फॉर गॉड सेक किस पे फोकस करें? Inferences, conclusion, assumption, identifying the patterns and relationship, deductive reasoning, इन चीजों पे थोड़ा सा फोकस आप ज्यादा करें। अगर आप इन चीजों पे फोकस करोगे, ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी, आप बहुत अच्छे से सेल थ्रू यहां पर कर जाओगे। अब बात करते हैं लास्ट चीज, that is English. Sir and ma'am, English, easy English. मैं फिर से बोलूंगा, MHCET में जो इंग्लिश आती है वो आपके CLAT लेवल की नहीं आती, वो आपके बैंकिंग लेवल की नहीं आती, इजी इंग्लिश होती है and it is easily doable. सबसे पहले जो बुक आपको चाहिए है वो है Wren and Martin. Wren and Martin की किताब जो है ये आती है, ये बेसिकली आईसीएससी की किताब है। इसको अगर आपने कर लिया तो ग्रामर आपकी बहुत स्ट्रांग हो जाने वाली है। ग्रामर में आपको ये बहुत ज्यादा मदद करेगा। तो उसकी मदद से क्या होगा कि आप इनमें से बहुत सारी चीजों को केटर कर पाओगे। फॉर एग्जाम्पल टेंसेस को आपने कर लिया, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कर लिया, स्पॉटिंग एरर्स कर लिया। इसके अलावा वोकैब पे फोकस करना पड़ता है। देखो मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि अभी वक्त है आपके पास वर्ड पावर मेड इजी पढ़ने का, गलती भी मत करना ऐसी अभी इस वक्त पढ़ने की। Rather make use of YouTube. जितने भी हमारे एग्जामिनेशंस हुए हैं लॉ के, उनमें देखो कि कौन-कौन से एंटोनिम्स सिनोनिम्स पूछे गए, तो उन एंटोनिम सिनोनिम्स को पता लगाने की कोशिश करें। साथ ही साथ वर्ड्स की डेफिनेशंस भी आप यूट्यूब का मदद, मदद से जो है पढ़ सकते हो। आपको यहां पर पीवाईक्यूज पे ज्यादा फोकस करना चाहिए, ये मेरा सल, मेरी सलाह होगी, रादर देन अभी इस वक्त वो बल्कि बुक जो है वर्ड पावर मेड इजी अगर आप पढ़ने जाएंगे तो। साथ ही साथ yes, sentence completion, rearrangement, parajumbles, ये सारी चीजें तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही है। Idioms and phrases is again very important.
जैसे हम हिंदी में कहते हैं नाच ना जाने आंगन टेढ़ा, या फिर हम कहते हैं how will the monkey know the taste of a ginger, यानी बेसिकली बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। तो ये सभी चीजें आपको एज अ फ्रेज पूछी जाएंगी अंग्रेजी में और उनको जो है आपको उनका मीनिंग हमें बताना होगा। अगर आप इतना कर लेते हो, trust me guys, you will sail through English and literally this is the most scoring part. 50 नंबरों का है और सबसे इजी है स्कोर करना अगर सही डायरेक्शन में आपने यहां पर अपनी जो है स्ट्रेटजी की। जी, कॉलेजेस आप जो यहां पर टारगेट कर सकते हो वो है जीएलसी मुंबई आप टारगेट कर सकते हो, आईएलएस पुणे, इनके बारे में आपको I guess अब पता ही होगा। बेस्ट प्रैक्टिसेस अगर कोई मुझसे कंसिडर करे अभी इस वक्त क्या होनी चाहिए, तो I would say सबसे पहले अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ, सबसे पहले अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ, सबसे पहले अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ। एंड when I से अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ तो कहने का मतलब यहां पर यह है it has to be personalised, it has to be personalised. कुछ बच्चे होंगे जिनका अंग्रेजी अच्छा होगा तो उनको इंग्लिश पे ज्यादा समय देने की जरूरत नहीं है। कुछ बच्चे होंगे जिनका हो सकता है लीगल अच्छा हो क्योंकि उन्होंने पहले भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रखी हो, तो उनको यहां पर जो है ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। अगर कुछ बच्चे हैं जिनका लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग अच्छा है, उनको उसमें कम समय देने की आवश्यकता है। तो इस तरीके से आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि आपकी क्या नीड्स हैं, आपके क्या डिमांड्स हैं, आप किस जगह पे खड़े हुए हो, and then according to that आप अपना एक स्ट्रेटजी बनाएं। नेक्स्ट जो मैं सजेस्ट करना चाहूंगा, please do follow the standard study material. Market में इस समय अंट शंट चीजें जो है फ्लरिश होंगी। आपको बोला जाएगा ये 50 पेज पढ़ लो, आपका MHCET में आप टॉप कर लोगे। सर एंड मैम ऐसा कुछ नहीं होता है, ये सब कुछ जो है केवल और केवल होक्स होता है। ये सब कुछ जो है ये बैड प्रैक्टिसेस होती हैं क्योंकि ये बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होता है और मैं इस चीज में बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। प्लीज जो मैंने आपको स्टैंडर्ड बुक्स बताई, स्टैंडर्ड आपके रेफरेंस मटेरियल बताए, उन पे ही फोकस करें। हर टॉपर उन किताबों को ही पढ़ते हैं और उनसे ही अपना एग्जामिनेशन निकालते हैं। Then very important thing is find a good mentor. जी हां, आपको एक अच्छे मेंटोर की आवश्यकता पड़ेगी, एक व्यक्ति जो कि आपको बता सके कि आप सही दिशा में भी हैं और सही दशा में भी हैं। इसीलिए मैं आप सभी को कहता हूं, ये टेलीग्राम का लिंक है B E I N G A D I T Y A R A I, being Aditya Rai. आप इस पर्टिकुलर टेलीग्राम ग्रुप पर जाइए, आप इस टेलीग्राम ग्रुप पर जाएंगे, ये मेरा पर्सनलाइज्ड टेलीग्राम ग्रुप है जहां पर मैं बच्चों के साथ अलग-अलग यूट्यूब सेशंस जो लेता हूं उसके लिंक दिए जाएंगे, आपको अलग-अलग पीडीएफ्स दिए जाएंगे। तो वो सारी चीजें जो आपको एक, आपके एग्जामिनेशन को निकालने में मदद करेगी वो सब कुछ आपको यहां पर देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए इसके अलावा yes, manage your time effectively. Every single hour of your day counts, every single minute of your hour counts. हर एक मिनट, हर एक घंटा जो है आपके लिए बहुत महत्वता रखता है। तो प्लीज अपने दिन को चॉक डाउन करो, लिखो कि आप क्या-क्या चीजें करोगे, लिखो कि आप कितनी चीजें आज करने वाले हो, लिखो कि ये चीजें आप कहां से कहां तक की जो है वो करने वाले हैं।
अगर आप ये सब चीजें चॉक डाउन नहीं कर रहे हो, ट्रस्ट मी, आप अपने साथ गलत कर रहे हो, क्योंकि अल्टीमेटली अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी, ये सब चीजें बहुत ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जी गाइस एंड गर्ल्स, अब मैं बताना चाहूंगा उन बच्चों के लिए जो कि एनी हाउ, एनी हाउ उनको चाहिए, सर मुझे सिलेक्शन चाहिए, मुझे नहीं पता ये कैसे मिलेगा, बट मुझे सिलेक्शन चाहिए, मैं कुछ भी करने को तैयार हूं, मुझे सिलेक्शन चाहिए। अगर आपके अंदर वो आग है, अगर आपके अंदर ये दृढ़ निश्चय है कि मुझे चाहिए, देखिए सर यहां पर Vijender sir, Honey Sharma sir, Akash Richhariya sir और मैं यानी कि आदित्य राय सर, हम सभी मिलकर क्या करने वाले हैं, आपके लिए लेकर आए हैं लॉ एक्सेलरेट बैच। ये जो आपका लॉ एक्सेलरेट बैच है, ये आपके MHCET 2024 3 year LLB के लिए डेडिकेटेड बैच है, जिसमें आप best of the best faculty से पढ़ रहे होंगे। 60 प्लस आवर्स की आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी और आपको 5 फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे। 5 फुल लेंथ मॉक टेस्ट मतलब कि आप एग्जामिनेशन से पहले 5 बार रियल एग्जामिनेशन फील कर पाओगे। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, वैसा ही होगा जो आपके MHCET examination में होगा। तो रियल सिमुलेशन आप फील करना चाहते हो कि उस दिन आप कैसा महसूस करोगे, आप यहां पर वो चीज कर पाओगे। बट अगर आप ये चीज करना चाहते हो तो अभी अनअकैडमी के पोर्टल पे जाइए, ये लॉ एक्सेलरेट बैच जो है उसको आप क्लिक करिए और करने के बाद ये कोड जो है इसका यूज करिए। द कोड इज बार फाइव। जैसे ही आप गाइज एंड गर्ल्स बार फाइव पे क्लिक करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिलेगा, जो आपको यहां पर अपने लिए बेस्ट ऑफ द बेस्ट, अ, जो है डील दिलवा सकता है। तो ये कोड याद रखिएगा, this is basically being Aditya Rai army code. और जैसे ही आप ये बार फाइव कोड का यूज करोगे you will get to see the maximum discount. इसी के साथ जाते जाते आप सभी से ये कहना चाहूंगा, please make full use of your time, right use of your time and in the right direction. अगर आपका सपना है इस एग्जामिनेशन को निकालने में, दो चीजें आपको पहले अपने आप को विश्वास दिलानी होगी। पहली चीज, yes you can do it, I am telling you, you can do it. Secondly, if in case you want to do it with the best faculty, then I would say this is the best thing. Without giving it a second thought, अभी जाओ and get yourself this best course. The code is there in front of you. This is the referral code. जब आपसे पूछा जाए that do you have a referral code, तो कहिएगा yes, I belong to the Being Aditya Rai Army. So the code is BAR5 and get yourself the maximum discount. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat, and all the very best for your exam.